Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर टू। लेक्चर नंबर वन जो है यहाँ पे अगर आप नहीं देखें लेक्चर नंबर वन तो लेक्चर नंबर वन को पहले देख लीजिए। यहाँ पे ऊपर आई बटन में इसका जो प्लेलिस्ट का लिंक है चैप्टर थ्री के नाम से वो दिया जा रहा है, आप पहले उसको देख लीजिए फिर इसमें आइए, क्योंकि उसके बिना ये समझ में नहीं आएगा आपको। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे जितने सारे आने वाले वीडियोज़ हैं आपको मिलते रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल नंबर वन। ये था क्या हमारा जो कॉन्सेप्ट देखें उसके बाद का एग्जाम्पल वन। तो एग्जाम्पल वन में क्या कह रहा है, सबसे पहले कह रहा है रिप्रेजेंट जो गिवन दिया है, represent given pair of linear equation in two variable graphically. यानी हमारे हमारे पास क्या है, दो इक्वेशन दिया हुआ है, दोनों को हमको क्या करना है, ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना है। अब क्या है, दोनों जो इक्वेशन हम लोग जानते हैं लीनियर इक्वेशन, एक लीनियर इक्वेशन एक लाइन बनाता है, इसलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे जो पहला लीनियर इक्वेशन है वो क्या हो जाएगा, L one is equal to x minus two y is equal to zero, ये हमारा है पहला लीनियर इक्वेशन। दूसरा एल टू मान लेते हैं, एल टू बराबर three x plus four y is equal to twenty, ये दोनों लीनियर इक्वेशन हमको दिया हुआ है। तो अब तक जो थ्योरी पढ़े उसी के बेसिस पे सॉल्व होगा, बहुत ईजी है, बने रहिए हमारे साथ। अगर यहाँ पे आप पढ़ रहे हैं तो डेफिनेटली आपके लिए one of the easiest chapter ये होने वाला है, तो बने रहिए लास्ट तक देखिए इस लेक्चर को। तो देखिए सबसे पहले क्या कर लेते हैं, लेट एल वन रिप्रेजेंट जो पहला लाइन है x minus two y equal to zero and L two represent three x plus four y equal to twenty, यानी दो लाइन को हमने एल वन एल टू मान लिया। ओके, अब यहाँ पे एल वन की बात करेंगे तो x minus two y equal to zero है, पर दोनों वैल्यूज़ को हम लोग क्या करेंगे, जीरो या कुछ और मानेंगे। तो पहले जीरो देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या करना है, पहली बार when x is equal to zero मान लेते हैं। X is equal to zero मानेंगे तो क्या हो जाएगा, तो देखिए एक्स का वैल्यू जीरो रखें तो ये minus two into y is equal to zero होगा, तो ये माइनस टू और y is equal to zero हो गया। तो देखिए ये जो जीरो हो गया, टू इस पार जाके माइनस टू है तो माइनस टू उस पार जाएगा, जीरो के नीचे जाएगा तो वो जीरो ही रहेगा, तो वाई का वैल्यू भी जीरो आया। तो पहला ही केस में हमारा क्या हो गया, वाई एक्स का और वाई का वैल्यू जीरो जीरो आ गया, तो एक्स का और वाई का वैल्यू यहाँ जीरो जीरो लिख लिया। तो अगर वाई का वैल्यू जीरो नहीं आता तो दूसरा वैल्यू हमारा रूल के मुताबिक जीरो लेना था, लेकिन आप कुछ भी ले सकते हैं, आप लोग जानते हैं लीनियर इक्वेशन पढ़ चुके हैं। तो अब जब एक्स वाई दोनों जीरो आ गया तो अब हम क्या करते हैं, वाई का वैल्यू जीरो नहीं रखते, एक्स का ही कुछ और वैल्यू रखते हैं। तो एक्स का वैल्यू हमने रखा two, when x is equal to two, तो टू रखेंगे इस इक्वेशन में क्या हो जाएगा, two minus two into y is equal to zero, तो two minus two into y is equal to zero आ गया। उसके बाद अगर हम लोग बात कर लेंगे तो इसी तरह क्या हो जाएगा, ये माइनस टू वाई उस पर आके प्लस टू वाई हो जाएगा और दोनों तरफ से टू टू इरेज होकर वाई का वैल्यू क्या आ रहा है, वन आ रहा है। तो एक्स का वैल्यू टू, वाई का वैल्यू वन आया। तो ये हमारा क्या मिला, एक लाइन का इक्वेशन का मतलब लाइन का रिप्रेजेंटेशन मिल गया। अब क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं नेक्स्ट वाले लाइन एल टू को, ठीक है। एल टू क्या है, three x plus four y equal to twenty है। अगर यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट लाइन एल टू यहाँ ले रहे हैं, तो अगर एक बार क्या करना है, अकॉर्डिंग टू रूल एक्स का वैल्यू जीरो रखना है, तो एक्स का वैल्यू जीरो रखेंगे पूरा टर्म जीरो होगा, four y equal to twenty, four इस पार जाएगा इसके नीचे तो क्या बचेगा, फाइव बचेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा वाई इक्वल्स टू फाइव। अब किस हिसाब से हुआ देखिए, ये क्या था, ये पूरा टर्म जीरो हुआ, four y equal to twenty है तो फोर यहाँ मल्टीप्लाई में यहाँ नीचे जाएगा ना, तो फोर जाके ट्वेंटी को डिवाइड करे तो क्या बचेगा, फाइव बचेगा। तो यहाँ हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, वाई का वैल्यू हो जाएगा फाइव, ठीक है। तो ये जीरो लिए तो फाइव हुआ। अब क्या करते हैं, एक्स का वैल्यू कुछ और लेते हैं, तो एक्स का वैल्यू हमने फोर रखा।
अब एक्स का वैल्यू जैसे ही फोर रखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, फोर इंटू एक्स क्या हो जाएगा, थ्री इंटू फोर हो जाएगा एक्स का वैल्यू, और प्लस में फोर वाई हो जाएगा और फोर वाई इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर गौर करेंगे ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व ट्वेंटी से उस पार जाके माइनस होगा तो ये four y is equal to twenty minus twelve eight बचा, तो four y is equal to क्या बचा, एट बचा, तो फोर और ये एट कट होगा तो टू बचेगा, वाई का वैल्यू टू, तो एक्स का वैल्यू फोर, तो वाई का वैल्यू टू आया। तो देखिए हमें जो पेयर्स मिला यहाँ पे क्या मिला, zero comma five and four comma two मिला। अब इसको हम लोग को क्या करना है, ग्राफ में ड्रॉ करना है। हम लोग यहाँ लिख लेते हैं, दोनों का मिल गया यहाँ पे, पहला लाइन का मिला जीरो जीरो टू वन और दूसरा लाइन का मिला जीरो फाइव और फोर टू। अब क्या करना है, इनसे दो अलग अलग लाइन्स हम लोग को ड्रॉ करना है। सबसे पहले जीरो जीरो और टू वन है, इसको बना लेते हैं। जीरो जीरो कहाँ होगा, ओरिजिन में, तो ये पॉइंट हो गया हमारा जीरो जीरो। उसके बाद टू और वन है, क्या है, टू और वन है, तो ये हो गया टू वन टू, क्योंकि पहले एक्स एक्सिस उसके बाद वन, ये हो गया पॉइंट मिल गया। अब इन दोनों को मिलाएंगे तो ये मिला हमको एक स्ट्रेट लाइन, यहाँ पे मिल गया, आप देख सकते हैं। उसके बाद क्या है, दूसरा जीरो कॉमा फाइव, तो जीरो कहीं नहीं जाना है और five one two three four five ये ऊपर आना है, यहाँ हो गया जीरो कॉमा फाइव, ओके। इसके साथ साथ अगला जो पॉइंट है हमारा जीरो पॉइंट फाइव के पास क्या है, two comma four comma two है, तो वन टू थ्री ये फोर, फोर कॉमा टू ये वन टू यहाँ आ गया, तो ये हो गया फोर कॉमा टू। इस हिसाब से अगर हम लोग बात करेंगे तो ये लाइन एक तो यहाँ था ही पहले से, दूसरा लाइन क्या है जीरो कॉमा फाइव और फोर कॉमा टू, तो ये हो गया। इस हिसाब से क्या करेंगे, इस लाइन को हम लोगों ने मिला दिया, तो दोनों लाइन आया, दोनों लाइन क्या हुआ, ये इंटरसेक्टिंग लाइन्स मिला। तो कहाँ पे इंटरसेक्ट हुआ, फोर कॉमा टू पे इंटरसेक्ट हुआ, तो ठीक है L one L two are intersecting at four comma two. तो अगर यहाँ पे क्या कर रहा है, देखिए क्वेश्चन क्या था हमारा, क्वेश्चन था, गौर कीजिए, represent given pair of linear equation in two variable graphically, बस रिप्रेजेंट करने बोल रहा था, इसलिए हमने क्या किया, रिप्रेजेंट कर दिया। अगर यहाँ पे बोलता है कि सॉल्यूशन कितने हैं, तो हम लोगों ने देखा थ्योरी में क्या देखा था, लेक्चर नंबर वन में या वीडियो नंबर वन में हम लोगों ने देखा था कि जितने पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करता है उतने पॉइंट्स पे क्या होता है, ये जो है हमारा उतना ही सॉल्यूशन। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, नंबर ऑफ सॉल्यूशन हो जाता है वन, ये हो जाता है इसका आंसर, ठीक है। तो अगर पहला लेक्चर नहीं देखें तो देख लें, तभी ये बेहतर तरीके से समझ में आएगा। इसके बाद देख लेते हैं हम लोग एग्जाम्पल नंबर टू। अब एग्जाम्पल नंबर टू से हमारा हो रहा है वर्ड प्रॉब्लम स्टार्ट, इसलिए यहाँ से और गहराई से क्वेश्चन को समझने की ज़रूरत है, यहाँ से और ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट स्टार्ट हो रहा है। बहुत ईजी है, बस क्वेश्चन को समझने की ज़रूरत है। तो देखिए क्या कह रहा है, क्वेश्चन देख लेते हैं। क्या कह रहा है, Ramila went to a stationery shop and purchase two pencil and three erasers for rupees nine. यानी रमीला जो स्टेशनरी शॉप गई तो क्या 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 वो खरीदी, वो खरीदी टू पेंसिल्स और थ्री इरेजर्स, कितने रुपए में, नाइन रुपीज़ में, ठीक है। उसी के साथ साथ कह रहा है हर फ्रेंड, उसकी फ्रेंड जो है सोनाली क्या की, वो भी गई, the new variety, new variety देखी और पेंसिल और इरेजर का, और रमीला के साथ जो है वो देखी, क्योंकि रमीला अच्छा वैरायटी खरीदी इसलिए वो भी देखी। And she Also bought four pencil and six erasers, तो फोर पेंसिल सिक्स इरेजर उसकी दोस्त भी खरीद ली। और क्या कह रहा है, और सेम जो क्वालिटी था तो कह रहा है same kind for rupees eighteen, और वो जो क्या खरीदी, जितने भी प्रोडक्ट्स खरीदी वो एटीन रुपीज़ में खरीदी। तो अब क्या कह रहा है, उसके बाद कह रहा है represent this situation algebraically as well as graphically, यानी एल्जेब्रिकली भी दिखाना है और ग्राफिकली भी दिखाना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, जो इक्वेशन बनाते हैं इससे हम लोग को क्या करना है, जानते थे जो हमें पता नहीं होता उसको वेरिएबल मानना है। हम लोगों ने क्या पढ़ा था चैप्टर नंबर वन का लेक्चर नंबर वन में पढ़ा था। अब जो सिचुएशन है उसको हम लोग रफ में देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके सॉल्यूशन की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो रमीला जो थी वो कितनी पेंसिल खरीदी, टू पेंसिल खरीदी, थ्री इरेजर कितने रुपीज़ में, नाइन रुपीज़ में। और उसकी दोस्त जो देखी तो देखी कि न्यू वैरायटी है, इसलिए उसने क्या किया, उसने भी खरीद लिया। तो सोनाली कितने खरीदी, फोर पेंसिल खरीदी और सिक्स इरेजर खरीदी, कितने रुपीज़ में, एटीन रुपीज़ में, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, इन्हीं सिचुएशन को हम लोग को एल्जेब्रिकली पहले पुट करना है। तो क्या करेंगे, जो चीज़ हमें पता नहीं है उसको मानेंगे हम लोग क्या, वेरिएबल्स। तो मान लेते हैं सबसे पहले यहाँ let x be the price of pencil, दो चीज़ है पेंसिल और eraser, and y be the price of eraser, यानी दो मान लिए एक्स किसका, पेंसिल का प्राइस, और वाई मान लिए पर इरेजर का प्राइस, क्योंकि पर इरेजर पर पेंसिल का प्राइस तो दिया नहीं है, यहाँ पे टोटल प्राइस यहाँ भी है, टोटल प्राइस यहाँ भी दिया हुआ है, इसलिए क्या हो जाएगा देखिए, तो पहला में हो जाएगा पेंसिल अगर हमारा x है और इसमें क्या है इरेजर y है, तो पहला में क्या हो जाएगा देखिए two x plus three y equal to nine, तो ये हो जाएगा two x plus three y equal to nine. I hope समझ में आ रहा होगा किस हिसाब से यहाँ से हम लोग इक्वेशन निकालते हैं, ये एल्जेब्रिकल इक्वेशन है, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या हो जाएगा, जो चीज़ हमें पता नहीं था उसको एक्स और वाई माने, तो देखिए पेंसिल कितने हैं, फोर है, तो फोर एक्स प्लस इरेजर कितने हैं, सिक्स इरेजर है, तो six y, four x plus six y equal to eighteen होगा। तो अगर गौर करेंगे तो four x plus six y equal to eighteen हो जाएगा। ये है this is the algebraical representation of the given situation. अब क्वेश्चन क्या कह रहा था कि दो दोस्त गई स्टेशनरी शॉप, जिसमें से क्या कि एक ने दो पेंसिल तीन इरेजर खरीदी नाइन रुपीज़ में, दूसरा क्या कि चार पेंसिल छः इरेजर खरीदी एटीन रुपीज़ में। तो इसको ग्राफिकली दिखाना है एल्जेब्रिकली, तो ये हो गया हमारा एल्जेब्रिकली, यहाँ पे एक आंसर हुआ। अब इसी को हम लोग दिखाना है क्या, ग्राफिकली। तो अगले पेज में देख लेते हैं हम लोग ग्राफिकली किस हिसाब से सॉल्व करते हैं। अब यहाँ तक हमारा पिछले पेज में हो चुका था, ठीक है, ये जो पार्ट हो गया पहला पार्ट हमारा, तो अब इसके बाद हम लोग देखेंगे। तो लेट हम लोग क्या जानते हैं, दो इक्वेशन है इसलिए दो लाइन रिप्रेजेंट करेगा, तो लेट एल वन बराबर पहला equation two x plus three y equal to nine, L two बराबर four x plus six y equal to eighteen, दो इक्वेशन दो लाइन मिल गया, ठीक है। तो क्या करते हैं, पहले को सॉल्व करते हैं। पहला को सबसे पहले सॉल्व करने के लिए सब अगर सॉल्विंग क्या करेंगे, एल वन करेंगे तो ये हो जाएगा two x plus three y equal to nine हो जाएगा। पहला वैल्यू हमारा क्या रखना पड़ता है, जीरो, तो जीरो रखेंगे तो एक्स का टर्म क्या है, जब एक्स जीरो रख रहे हैं तो ये पूरा टर्म जीरो होगा, तो three y equals to nine होगा, ये हो गया three y equals to nine, three कटेगा तो एक्स का वैल्यू खत्म हो गया, तो यहाँ पे क्या बचा, ये थ्री थ्री या नाइन कटेगा तो वाई का वैल्यू क्या आया थ्री। तो हमने क्या रखा, एक्स का वैल्यू जीरो रखा तो वाई का वैल्यू क्या आया थ्री आया, यहाँ पे पुट कर दिए। उसके बाद इसी के साथ साथ क्या करना है, अगला जो है एक्स का ही वैल्यू थ्री रख लेते हैं। अब ये सिचुएशन को आपको देख के रखना है कि क्या थ्री रखेंगे तो हमारा सॉल्व होगा कि नहीं, ये चीज़ ध्यान में रखना है कि हमारा फ्रैक्शन नहीं आना चाहिए या पॉइंट में नंबर नहीं आना चाहिए। तो थ्री हमने रख रहा है, हम यहाँ पे रख रहे हैं थ्री इसलिए रख रहे हैं तो एक्स का वैल्यू थ्री रखेंगे तो ये सिक्स हो जाएगा, ओके। और उसके बाद अगर बात करें तो इसको अगर सॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो जा रहा है, सॉल्व कर रहे हैं तो देखिए एक्स का वैल्यू थ्री रखना है, तो यहाँ पे थ्री अगर रखते हैं तो थ्री इंटू टू सिक्स हो गया और plus three y equal to nine, तो ये हो गया सिक्स, और ये जो six plus three y is equal to क्या आया, नाइन आया, तो ये सिक्स जो है उस पर जाके माइनस होगा, तो इसी तरह यहाँ हो जाएगा three y equal to six minus nine, तो क्या बचेगा three y equals to nine minus six है, नाइन माइनस सिक्स से थ्री बचेगा, थ्री थ्री कटेगा, वाई का वैल्यू आया वन, तो इसी हिसाब से क्या हो गया, दूसरा पेयर हो गया थ्री कॉमा वन। इसी हिसाब से हम लोग को सॉल्व करना है क्या, लाइन टू का इक्वेशन। लाइन टू का इक्वेशन हमारे पास क्या है, four x plus six y equal to eighteen है। पहला वैल्यू एक्स का जीरो ही रखना होता है, ज़्यादातर हम लोग जीरो रखते हैं, और लेकिन ध्यान रखना है कि जीरो के बाद फ्रैक्शन ना आ जाए, तो अगर जीरो रख के फ्रैक्शन नहीं आ रहा तो हम लोग जीरो रखेंगे, ठीक है। तो ये हो गया जीरो, उसके बाद six y equal to eighteen हो गया, सिक्स वाई इक्वल टू अगर एटीन आया तो यहाँ पे वाई का वैल्यू क्या हो गया, सिक्स से थ्री कटेगा, या थ्री टाइम्स में जाएगा और थ्री टाइम्स जाएगा, वाई का वैल्यू आएगा थ्री। तो पहला पेयर क्या आया, x comma y is equal to zero comma three आया। इसी के साथ हम लोग क्या कर रहे हैं, अगला वैल्यू जो है देखिए ये नाइन, ये जो है एटीन थ्री का मल्टीपल है, सिक्स भी थ्री का मल्टीपल है, तो एटीन को देखेंगे और यहाँ पे हम लोग रख सकते हैं थ्री का मल्टीपल कुछ, तो थ्री का मल्टीपल अगर रखते हैं तो दूसरा हम लोग रख रहे हैं थ्री, तो एक्स का वैल्यू अगर थ्री रख रहे हैं तो देखिए यहाँ क्या हो जाएगा इस वाले इक्वेशन में फोर इंटू थ्री ट्वेल्व और सिक्स वाई और इस पर है एटीन, तो six y is equal to क्या हो जाएगा एटीन माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। ये ट्वेल्व माइनस कहाँ से आया, ये फोर के साथ एक्स का वैल्यू हमने थ्री रखा तो फोर इंटू थ्री हुआ, और थ्री होने के बाद क्या हुआ, दोनों मिलके जो है ये ट्वेल्व माइनस हो गया, तो एटीन से ट्वेल्व जाएगा सिक्स बचेगा, तो six y equal to six, तो वाई का वैल्यू क्या आया वन आया, तो इस हिसाब से ये आ गया वन। अब हमारा दोनों जो क्या आया इक्वेशन आया देखिए zero three three one zero three three one, अब दोनों सिमिलर ही टाइप के हमारे पॉइंट्स आ गए दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद, ये पहला ये दूसरा, दोनों को सॉल्व करने के बाद क्या है सिमिलर पॉइंट्स आ रहा है। अब इनको क्या करेंगे हम लोग ग्राफ में प्लॉट करेंगे, इसके बाद जानेंगे इसके पीछे का हकीकत आखिर इसमें स्पेशल क्या है। तो जो पॉइंट्स मिला हमें क्या मिला, पहला वाला लाइन का जो इक्वेशन से पॉइंट मिला वो मिला zero comma three three comma one, दूसरे वाले से भी हमें क्या मिला zero comma three three comma one, तो ये जीरो थ्री, ये जीरो कहीं नहीं जाएगा, थ्री यहाँ आ गया जीरो कॉमा थ्री, दूसरा क्या है थ्री कॉमा वन, तो ये हो गया थ्री और ये वन, ये लाइन मिला। अब दोनों ही हमारा सिमिलर है इसलिए दोनों लाइन क्या हो जाएगा एक दूसरे के ऊपर हो जाएगा, इसलिए ये एक ही लाइन है। अब देखिए जब भी एक लाइन दूसरे के ऊपर होता है तब क्या कहते हैं कॉन्साइड कहते हैं। तो ये हो गया हमारा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, और ये कैसा है कॉन्साइड कर रहा है, तो कॉन्साइड करता है तो कितने नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होते हैं, जी हाँ बिल्कुल सही है, आप सही हैं, कितने number, infinite number of solutions होते हैं, क्योंकि इस पे इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स हो सकते हैं। तो ये था हमारा सॉल्यूशन ऑफ एग्जांपल टू, यहाँ तक था हमारा थ्योरी पार्ट। अब आगे हम लोग को अगले वीडियो में देखना है सॉल्यूशन ऑफ एक्सरसाइज 3.1, वो जो पूरा 3.1 का सॉल्यूशन है वो एक ही वीडियो में आपको मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और जितने सारे वीडियोज़ आएंगे वो आपको यहाँ पे आई बटन में प्लेलिस्ट में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you, thank you for watching. मिलते हैं अगले दिन एक नए वीडियो के साथ। Till then keep smiling.